Hello all and welcome to Recognition IAS. Modern history के सीरीज़ आज से हम लोग शुरू कर रहे हैं और इस मॉडर्न इंडिया में हम लोग बेसिकली बातें करेंगे शुरुआती टाइम से ही। सबसे पहले हम लोग देखेंगे यूरोपियन कंपनीज़ का अराइवल, फिर बाद में जितने भी छोटे-छोटे स्टेट्स थे जैसे कि पंजाब, अवध, हैदराबाद, कर्नाटक और भी जितने भी पंजाब वगैरह के स्टेट को लेकर के हम लोग बातें आगे करेंगे। उसके बाद से आगे हम लोग सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म्स वगैरह करेंगे और जितने भी इम्पॉर्टेंट मूवमेंट और जितने भी तरीके के रिवोल्ट हुए थे, इन सारी चीज़ों को कवर करते हुए मॉडर्न इंडिया के लिए, सिविल सर्विसेज के लिए जितनी भी रिक्वायर्ड चीज़ें होंगी वो सारा कुछ हम लोग इस सीरीज़ में कंप्लीट करेंगे। फ़िलहाल हम लोग शुरू करने वाले हैं अराइवल ऑफ यूरोपियन कंपनीज़ के बारे में। ये सीरीज़ Prelims और Mains दोनों ही पॉइंट ऑफ व्यू को सोच करके फिर बनाई गई है। सो यहाँ से आपको Prelims और Mains दोनों की ही प्रॉपर नॉलेज मिल जाएगी। इसके अलावा if you want to refer any book then again you can refer any book. कोई भी एक स्टैंडर्ड बुक को लेकर के आप रिवीजन पर्सपेक्टिव से या फिर एक रीडिंग पर्सपेक्टिव से यूज़ कर सकते हैं। In fact we suggest to refer one such a book. कोई भी एक रेफरेंस बुक को आप हमेशा रेफर करते रहिए, इससे आपको कॉन्फिडेंस भी मिलता है और एक लैंग्वेज किस तरीके से लिखी जाती है, कंटेंट, वो सब भी आपको समझ में आ जाता है। तो फटाफट शुरू करते हैं हम लोग डिस्कशन। सबसे पहले देखेंगे अराइवल ऑफ यूरोपियन कंपनीज के बारे में। कहानी शुरू होती है इंडस वैली सिविलाइजेशन से। इंडस वैली सिविलाइजेशन के दौरान में भी वहाँ पर हमें कई सारे ऐसे प्रूफ मिले हैं जहाँ से ये पता चलता है कि इंडिया और यूरोप का आपस में ट्रेड हुआ करता था। इनफैक्ट जब हम लोगों ने अपनी एंशिएंट हिस्ट्री की सीरीज़ शुरू की थी, वहाँ पर हम लोगों ने इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ा था और जितने भी तरीके के हम लोगों ने मोहर यानी कि जो स्क्रिप्ट थी या फिर कह लीजिए कि जितने भी सील थी, वो हम लोगों ने देखा था कि जो सुमेरियन सिविलाइजेशन थी या फिर जो इजिप्शियन सिविलाइजेशन थी वहाँ पर भी हमें देखने को मिली थी। इसके अलावा जो अरब ट्रेडर्स हैं वहाँ पर भी हमें इंडस वैली की सील देखने को मिली थी और यही सारी सील हमें इटालियन, जो इटालियन एरिया था, इटालियन ट्रेडर्स मर्चेंट्स थे, वहाँ पर भी हमें देखने को मिली थी। तो यहाँ से हम लोग को एक आइडिया लगता है कि जो इंडस वैली की या फिर जो इंडिया है उसका यूरोप के साथ में ट्रेड बहुत पहले से ही चल रहा है, ये कोई नया नहीं है। बस केवल और केवल इशू ये था कि इंडिया तक आने का रास्ता नहीं पता था लोगों को। एकमात्र रास्ता जो लैंड के थ्रू होकर के जा रहा था वही केवल पता था। लेकिन हुआ क्या, जब डार्क एज आ गया था यूरोप में तो उस समय जितनी भी डेवलपमेंट्स हुई थी यूरोप की वो सारी की सारी ख़त्म हो गई। इस डेवलपमेंट में राइज करने वाली जो पावर थी वो थी अरेबियन पावर, और यहीं पर इस्लाम का भी एक जब राइज हो गया था तो अल्टीमेटली जो अरेबियन पावर थी वो अपने आप में बहुत स्ट्रांग हो गई। और स्ट्रांग होने के कारण ही जो मिडिल एशिया का पूरा का पूरा रास्ता है या फिर कह लीजिए the connectivity between Europe and the India that was being dominated by Arabian forces.
तो यूरोप और इंडिया के बीच में जो रास्ता था वो सारा अरेबियन, जो अरेबियन ट्रेडर्स थे या फिर कह लीजिए जो अरेबियंस थे उनके द्वारा कैप्चर कर लिया गया था, डोमिनेट कर लिया गया था। अब देखिए, या तो आप अरेबियन पावर को हरा करके फिर इंडिया में आ सकते थे या फिर आपको कोई ना कोई दूसरा रास्ता खोजना था जिसके थ्रू आप इंडिया में आ सकते थे। तो अब यहाँ पर इशू यही हुआ था कि या तो अरेबियंस के साथ में जा करके आप पंगा मोल लीजिए, जो कि एक इंटेलिजेंट डिसीजन नहीं होगा, और दूसरा नए रास्ते की खोज करना। तो रेनासा पीरियड में हुआ क्या, जब रेनासा पीरियड आती है उस रेनासा पीरियड में कई सारी डेवलपमेंट होती हैं और उस डेवलपमेंट में कंपस वगैरह वाली चीज़ भी खोज ली जाती है, ओशन करेंट्स वगैरह खोज ली जाती है और इससे एक्सपीडिशंस स्टार्ट होते हैं। एक्सपीडिशंस के स्टार्ट होने से लोग अलग-अलग नए-नए तरीके से नए-नए रास्तों को लेते हुए अल्टीमेटली इंडिया की खोज में निकल गए थे। अब इसमें कुछ लोग इंडिया की ओर निकले तो वो इंडिया की ओर में आ गए, लेकिन खैर इंडिया तक के आने का सफ़र भी काफ़ी लंबा था। लेकिन इसी में से एक हमारे ट्रेडर थे या मर्चेंट थे या फिर कह लीजिए एक्सपीडिशनर थे, जो कि गए तो इंडिया खोजने गए थे लेकिन अल्टीमेटली वो अमेरिका को खोज लिए थे। इन सब के बारे में हम लोग बेसिकली डील करेंगे, लेकिन यहाँ पर Geography नहीं, यहाँ पर हम लोग हिस्ट्री के बारे में डील करेंगे। तो इन यूरोप जो पोर्चुगल एंड स्पेन थे ये एक्चुअली काफ़ी राइज कर रहे थे आफ्टर द रेनासा पीरियड, और इनके राइज करने के कारण यहाँ पर जो भी ट्रेड वगैरह, ट्रेड से संबंधित जो भी चीज़ें हुआ करती थी वो स्पेन और पोर्तुगल के द्वारा ही की जा रही थी। अब यहाँ पर जो स्पेन और पोर्चुगल बेसिकली थे, चूँकि ये एक टेम्परेट रीजन में थे, इसलिए इनको अपने बॉडी को गर्म करने के लिए स्पाइसेस और मीट की ज़रूरत पड़ती थी। और इस कारण से जो स्पाइसेस है वो इन लोगों ने अरब मर्चेंट के थ्रू ये देख लिया था कि यार ऐसा है कि ईस्ट में, ईस्ट में दूर कहीं पर स्पाइसेस का अच्छा खासा भंडार है। अब अरेबियंस इनको बहुत ज़्यादा मिडिल मैनशिप काट करके या फिर कह लीजिए कि बहुत ज़्यादा ब्रोकरी काट करके, बहुत ज़्यादा प्रॉफिट ले करके तब इनको सेल करते थे। इस कारण से इनको काफ़ी महंगा भी पड़ता था। तो सिंपल रीज़न यही था कि अरेबियंस बहुत ही कॉस्टली अफेयर रखते थे, इसलिए ये सीधे डायरेक्ट डीलिंग करना चाहते थे इंडिया के या ईस्ट के साथ में। स्पेन और पोर्चुगल की पावर इन्होंने क्या है, अपना नेवल फोर्स को इन्होंने स्ट्रॉन्ग किया और नेवल फोर्स को स्ट्रॉन्ग करने के बाद में इन लोगों ने लैंड के रास्ते को नहीं चुना। सिंपल सी बात है, क्योंकि अरेबियन थ्रेट यहाँ पर था जिसके बारे में हम लोगों ने बात ही कर लिया। 1453 के दौरान में अरेबियन पावर इतनी ज़्यादा स्ट्रांग हो गई थी कि यहाँ पर जो मिडिल एशिया का पार्ट था, यहाँ पर एक्चुअली मिडिल एशिया जो आज की डेट में आप देख रहे हैं, जहाँ ईरान, इराक, सीरिया, लेबनान और डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज हमें देखने को मिलती है, वो उस समय ऐसा नहीं था। यहाँ पर नाम अलग-अलग था, जैसे अलग-अलग नाम थे, जैसे कि मैसेडोनिया हो गया या फिर आपका एशिया माइनर हो गया, टर्की हो गया, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के नेम से हम लोग जानते थे उस समय। इनफैक्ट एंशिएंट हिस्ट्री में मैप के थ्रू हम लोगों ने ये पूरी चीज़ें देख रखी थी, जेड्रोशिया एंड ऑल दैट, इन सब चीज़ों के बारे में देख रखा था। तो 1453 के दौरान में हुआ क्या कि जो तुर्क्स थे बेसिकली, या फिर कह लीजिए उस्मानिया सल्तनत जो थी यहाँ पर, उसने आसपास के एरियाज़ को भी कैप्चर कर लिया था, जैसे कि कस्तूनतूनिया, और इसके अलावा जो साउथ वेस्ट एशिया का एरिया था और साउथ ईस्ट यूरोप का जो एरिया था वो पूरा का पूरा कैप्चर कर लिया गया था। अगर एक मैप के थ्रू हम लोग समझें तो suppose this is the Saudi Arabian part, और इस सऊदी अरेबियन पार्ट में ये हमारा मान लेते हैं कि रेड सी है, दिस इज़ रेड सी, और ये आपका पूरा का पूरा अरेबियन पार्ट है, दिस इज़ अरेबियन पार्ट। अब ये पूरा का पूरा जो एरिया था वो कैप्चर कर लिया गया था इस अरब पावर के थ्रू, अरब पावर के थ्रू ये पूरा एरिया जो है वो कैप्चर कर लिया गया था। और इसके साथ ही जो यूरोप के भी पार्ट है, ये तो आपका अफ्रीका का पार्ट आ गया, ऊपर जो यूरोप का भी पार्ट है यहाँ पर भी ईस्ट साइड में, साउथ ईस्ट साइड में आप बोलिए तो यहाँ पर यूरोप पर भी कब्जा कर लिया गया था अरब पावर के द्वारा। अब देखिए उस समय एक रास्ता तो ये कह सकते हैं आप कि हम लोग मेडिटेरेनियन के थ्रू जाएं, मेडिटेरेनियन के थ्रू होकर के जा सकते थे और फिर अल्टीमेटली रेड सी से होते हुए स्वेज़ कैनाल को पकड़ लीजिए, ये एक रास्ता हो सकता है। लेकिन स्वेज़ कैनाल उस समय नहीं था, स्वेज़ कैनाल जो है वो 1869 में बनाया गया था, तब जाकर के रास्ता मिला था। तो अब जो लैंड का ऑप्शन था वो पूरी तरीके से बंद गया था कि लैंड के रास्ते तो हम किसी भी तरीके से नहीं जा सकते थे। अब यहाँ पर दूसरा ऑप्शन यही था कि हम या तो अरेबियन पावर से लड़ाई करें, तो ये एक वाइज डिसीजन नहीं है। दूसरा रास्ता है कि नए रास्ते की खोज करते हैं। तो नए रास्ते की खोज करने के लिए हुआ ये कि जो दो बड़े लोग थे जैसे स्पेन एंड पुर्तगाल, इन लोगों ने बेसिकली आपस में एग्रीमेंट कर लिया कि देखो ऐसा है कि हम दोनों अगर बड़े पावर हैं तो instead of fighting against each other हमें एक दूसरे का साथ देना चाहिए, हमें नई कंट्री को खोजना चाहिए और वहाँ जा कर के फिर जो भी मार्केट, जो भी एक्सप्लॉयटेशन, जो कुछ भी करना है हम लोग बाहर कहीं करेंगे, आपस में लड़के हमें भी कुछ नहीं मिलने वाला है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जितने भी यूरोपियंस थे वो दिमाग से तो बहुत ही स्ट्रांग थे, ये बात समझ में आती है कि इंटेलिजेंट पर्सन तो थे। हमारे इंडिया के हिस्ट्री में अगर आप देखेंगे तो राजा वाजा आपस में ही लड़ते थे, लेकिन यहाँ पर ये लोग आपस में नहीं लड़ रहे हैं, ये लोग दूसरे कंट्री में जा रहे हैं और वहाँ पर वहाँ के लोगों को लड़ा रहे हैं। So they had their intelligence in their mind. अब हुआ क्या कि जब दोनों ने आपस में एग्रीमेंट कर लिया कि देखो ऐसा है कि यार हमें आपस में नहीं लड़ना चाहिए, तो दोनों ने कहा चलो ठीक है एक काम करते हैं, जहाँ पे मैं जाऊँगा वहाँ तुम मत आना। मतलब कि पोर्चुगल ने ये कहा स्पेन को, जहाँ मैं जाऊँगा वहाँ तुम मत आना और जहाँ तुम जाओगे वहाँ पर हम नहीं आएंगे। तो ये आपस में एग्रीमेंट हो गया। अब बारी थी कि कौन पहले जाएगा, तो सीधी सी बात है टॉस कर लिया जाएगा, क्या करना है। तो टॉस किया गया, पोर्चुगल ने अल्टीमेटली अपना पहला एक्सपीडिशन 1487 में भेजा और under the leadership of Bartolomeu Dias के नेतृत्व में, बार्थोलोमो डियास के लीडरशिप में इन्होंने भेजा।
बार्थोलोमो डियाज जो साहब थे ये अफ्रीका के केप ऑफ गुड होप तक तो पहुँचे, लेकिन वहाँ से उनको रास्ता समझ में नहीं आया, क्योंकि अगर केप ऑफ गुड होप को देखेंगे तो एक प्लेटू रीजन है और थोड़ा सा हाईलैंड है। हाईलैंड पे होने के कारण से आगे चीज़ें पता नहीं चल रही थी कि यार आगे है क्या, क्योंकि आगे अब पूरी तरीके से समंदर आ गया था और कुछ भी आइडिया नहीं लग रहा था कि यार किधर जाना चाहिए। तो यहाँ पर इन्होंने क्या है कि यहाँ तक का मैप बनाया और अल्टीमेटली फिर वापस भी चला गया। अगर ये आगे जाते हो सकता है कोई ना कोई अनहोनी हो जाती और फिर जो केप ऑफ गुड होप तक का एरिया है, कुछ केप ऑफ गुड होप तक की इंफॉर्मेशन मैप जो कुछ भी है वो वापस से आकर पोर्चुगल को दे नहीं पाते। इस कारण से इन्होंने वापस जाना भी अच्छा समझा। अल्टीमेटली अब क्या हुआ, दूसरा, दूसरा जो अटेम्प्ट था वो अब स्पेन को आना था, क्योंकि Portuguese ने अपना अटेम्प्ट ले लिया था। तो स्पेन फिर अपना अगला अटेम्प्ट लेता है 1494 में कोलंबस के थ्रू। जाते तो ज़रूर है इंडिया को खोजने के लिए ये बेचारे, लेकिन जो ओशन करंट है उसके बहाव में आ जाते हैं और अल्टीमेटली अमेरिका को खोज लेते हैं। तो अब यहाँ पर अमेरिका में स्पेन पहुँच चुका है, तो अगर अमेरिका में स्पेन पहुँच जाएगा तो पोर्चुगल अब यहाँ पर नहीं जाएगा, तो पोर्चुगल यहाँ पर अब नहीं जाएगा। फिर अल्टीमेटली अब नेक्स्ट अटेम्प्ट किसका था, अगेन पोर्चुगल का था। तो पोर्चुगल 1498 में वास्को डी गामा के अगेन लीडरशिप में भेजते हैं। यहाँ पर जो प्रिंस हेनरी रहते हैं पोर्चुगल के, वो हेल्प करते हैं, सपोर्ट करते हैं, मनी सपोर्ट, आर्मी सपोर्ट, जितने भी तरीके का सपोर्ट होता है सारा सपोर्ट इन्होंने दिया था। इस कारण से इन्हें जो प्रिंस हेनरी है इनको द नेविगेटर की भी संज्ञा, द नेविगेटर का टाइटल भी दिया गया था। एग्जाम में पूछा जाता है द नेविगेटर, इसलिए ध्यान रखिएगा। तो इन्होंने क्या है, हर तरीके की सपोर्ट दे रखी थी। इन्होंने क्या है, जो वास्को डी गामा है इन्होंने भी वही केप ऑफ गुड होप का तक का रास्ता अपनाया, लेकिन इनकी किस्मत बड़ी अच्छी थी। केप ऑफ गुड होप के पास में ही इन्हें एक क्या है कि टॉर्च बियरर मिल गया, या फिर कह लीजिए कि एक और इनको ट्रेवलर मिल गया, मर्चेंट मिल गया, जो कि इंडिया तक के रास्ते को लेकर के जा रहा था। ये गुजराती ट्रेवलर था और इसका नाम था अब्दुल मनीर। अब अब्दुल मनीर और वास्को डी गामा दोनों साथ साथ हो गए और अल्टीमेटली ये पहुंच गए कालीकट में जमोरिन के पास में। जमोरिन भी उस समय क्या है, काफ़ी परेशान हो रखा था, क्योंकि जो अरब्स थे 1498 या फिर कह लीजिए 1500 के दौरान में अरेबियन पावर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो रखी थी। अब अरेबियन पावर का एक मकसद था कि इस्लाम को फैलाना, और इस्लाम को फैलाने के लिए ये लोग क्या है, धर्म परिवर्तन वगैरह कर रहे थे, और इस कारण से जो जमोरिन था वो भी परेशान हो रखा था। He was looking for some saviour, वो किसी न किसी एक जो होता है भगवान के दूत के इंतजार कर रहा था कि कोई तो आएगा वो बचाएगा। और इस तरीके से saviour that is Vasco da Gama वो आता है और जमोरिन भी इनका बहुत ज़्यादा स्वागत करता है, वेलकम वगैरह करता है। एक चीज़ और जान लीजिए कि कैलिकट में जो पोर्ट, जिस पोर्ट पे गया था उसका नाम क्या था, तो उसका नाम था कप कड़ागू, ठीक है, कप कड़ागू इसका नाम था। इंडिया में अगर पोर्ट के बारे में बात करें तो देखिए बहुत सारे पोर्ट हैं इंडिया में। जैसे अगर वेस्टर्न के बारे में बात करें so there is Cambay, there is Bharuch, there is Surat, there is Cochin, there is Calicut.
इसी तरीके से ईस्टर्न के बारे में बात करेंगे तो there are again number of ports, जैसे कि वेलिकोंडा, पालकोंडा, फिर इसी तरीके से नागपट्टनम था, ठीक है, इसी तरीके से आपका सॉरी वेलीपट्टनम हो गया या फिर नागपट्टनम हो गया, विशाखापट्टनम हो गया और आपका हुगली हो गया। So there are number of ports I would say. और इसी पोर्ट की बेसिकली फाइट आगे होने वाली थी। बात किया जाए अगर कुछ इंपॉर्टेंट कम्युनिटी के बारे में, क्योंकि अभी रिसेंट में ये कम्युनिटी न्यूज़ में भी थी, तो ये जो कम्युनिटी थी जो ईस्टर्न साइड के ट्रेड को कंट्रोल करती थी, यानी कि कोरोमंडल के एरिया के ट्रेड को कंट्रोल करती थी, वो थी चेट्टियार कम्युनिटी। चेट्टियार कम्युनिटी अभी रिसेंट में न्यूज़ में भी थी, इस वजह से काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए कि ये चेट्टियार कम्युनिटी के बारे में जानते रहिएगा, ठीक है। अभी बंगाल में क्या है कि बंगाल एंड उड़ीसा के एरिया में जो पूजा वूजा करना है उसके लिए चेट्टियार कम्युनिटी ही आगे आई है। इस चेट्टियार कम्युनिटी में चूलिया मुस्लिम्स हैं जो बेसिकली इसमें लीडरशिप की भावना या कह लीजिए लीडर्स होते हैं, वो यही लोग होते हैं। अगर हम लोग बातें करते हैं यूरोपियंस के अराइवल में, तो सबसे पहले कौन आया? सबसे पहले आए हैं Portuguese. Portuguese 1498 में, फिर इसके बाद से डच आए हैं जो कि 1596 में आए हैं, फिर ब्रिटिश आए हैं, डैनिश आए हैं और लास्ट में आए हैं आपके फ्रेंच। अब देखिए यहाँ पर जो डैनिश आए भी थे वो बहुत ही कम टाइम के लिए थे, क्योंकि इनका कंपटीशन जो है वो बहुत ही कह लीजिए कि इनको ही खुद को एक्सप्लॉइट कर रहा था। इस कारण से ये लोग जल्दी ही निपट गए यहाँ से और अल्टीमेटली अपना सारा चीज़ें बेच बाच करके वो चले गए दूसरे जगह पे। Portuguese के बारे में अगर बात किया जाए तो देखिए Portuguese जो है वो दो काम करने के लिए बेसिकली इंडिया आए थे। पहला काम था इनका ट्रेड करना और दूसरा काम था प्रमोशन ऑफ क्रिश्चियनिटी। यहाँ पर जब यूरोपियंस ने यानी कि Portuguese ने जब इलाका खोज लिया, इंडिया को खोज लिया, इंडिया का रास्ता बेसिकली खोज लिया, तो उसके बाद से अब Portuguese की तो सुप्रीमेसी हो जाने वाली है इंडिया पे, क्योंकि Portuguese और स्पेन यही दो लोग हैं जो एक्सपीडिशन कर रहे हैं। स्पेन का इलाका बन गया था अमेरिका और जो Portuguese है उसका इलाका बन गया था इंडिया। तो इस कारण से जो Portuguese रूलर था उस समय का, that is manual one, इसने डिक्लेयर कर दिया कि इंडिया के साथ ट्रेड करने का अब मेरे पास मोनोपोली हो गया है, मेरे पास एकाधिकार हो गया है। तो ये हो गई थी Portuguese की कहानी। Portuguese की कहानी में ही क्या हुआ, फर्स्ट एक्सपीडिशन 1498 में वास्को डी गामा ने किया और अल्टीमेटली ये जब वापस आया तो 60 टाइम प्रॉफिट ये कमाया था। तो इसने ये तो बता दिया कि यार देखो ऐसा है, इंडिया में सामान बहुत सस्ता है, अरेबियंस हमें बहुत लूट करके लेकर के गए हुए हैं, लेकिन अरब का थ्रेट भी वहाँ पर बहुत ज़्यादा है। तो अगर आप जा रहे हैं तो बेटर बी प्रिपेयर्ड, पहले से आप प्रिपेयर हो करके जाइए, अदरवाइज़ वहाँ पर अगर आप ट्रेड करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है जो अरेबियन पावर है वो आपको ट्रेड नहीं करने देगी और आपके साथ में कुछ ना कुछ जो है दुर्व्यवहार करेगी ही करेगी। तो फिर सेकेंड एक्सपीडिशन होती है 1500 में और यहाँ पर जो लीडर रहते हैं उसका नाम है पेड्रो अल्वारेस कैब्रल।
कैब्रल नाम से भी आप याद कर सकते हैं सिर्फ। इसने क्या है, फुल प्रोटेक्शन के साथ में आर्मी वगैरह लेकर के अपनी तेरह शिप को लेकर के गया था। ये पहले से ही मन बना के रखा था कि मुझे अरब को तो समझाना ही है, अरब के साथ में अगर कोई भी झगड़ा झड़प होती है तो उसके बाद से समझाएंगे इनको ज़रूर, और इसी वजह से आर्मी भी भरपूर लेकर के गई थी। एज एक्सपेक्टेड वॉर हुआ और वॉर होने में सीधी सी बात है Portuguese जो है वो जीत गए थे। अब यहाँ पर जब ये कैब्रल आया तो अल्टीमेटली इसने क्या किया, आसपास के एरिया से थोड़ी फ्रेंडशिप वगैरह करना शुरू किया। जिस तरीके से आप भी कहीं जाते हैं तो क्या होता है, आसपास में किसी न किसी के साथ फ्रेंडशिप कर लेते हैं, वही काम यहाँ पर भी किया गया। इसने क्या है, कोचीन और कन्नूर के एरिया में अपनी जो राजा था उसके साथ में इसने फ्रेंडशिप कर ली। हालांकि जमोरिन की इनसे पटती नहीं थी, मतलब कोचीन वगैरह वालों से पटती नहीं थी, फिर भी इसी कारण से इनफैक्ट जमोरिन के साथ में इनका इशू भी क्रिएट हो गया था। अब जो पॉलिसी ऑफ Portuguese थी वो ये थी, आपस में लड़ाओ और राज करो। आपस में लड़ाओ का मतलब ये कि जब ये कैब्रल अल्टीमेटली वापस गया तो वहाँ पर उसने बताया कि देखो ऐसा है कि इंडिया में जितने भी रूलर हैं, जितने भी राजा हैं, वो सब आपस में क्या है कि आपस में ही लड़ रहे हैं। तो आपस में लड़ रहे हैं तो उसका फ़ायदा हम लोग उठा सकते हैं। तो आपस में लड़ने पर क्या होगा, जो रिसोर्सेज होंगे वो कम दामों पर मिल जाएंगे। तो अभी तक किसी का ये हिसाब किताब नहीं था कि हमें जा कर के राज करना है। सबने यही सोच रखा था कि यार चलो चलेंगे और इंडिया वाले इतने तो बेवकूफ़ हैं नहीं कि अपना राजपाट हमें दे देंगे। लेकिन यह है कि जो भी स्पाइसेस वगैरह हैं, जो भी हमें चीज़ें अच्छी लगेंगी वो सारी चीज़ें हम लोग उठा लेते आएंगे, कम दाम पर लेकर के आएंगे, थोड़ा सा मुखबिरी कर देंगे, थोड़ा सा बटरिंग कर देंगे और सामान हमें सस्ते में मिल जाएगा। तो बेसिकली ये थी इनकी पॉलिटिक्स। फिर उसके बाद से थर्ड एक्सपीडिशन क्या आता है 1502 में, और यहाँ पर फिर वास्को डी गामा आता है, लेकिन इस समय Vasco da Gama as a कह लीजिए रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द गवर्नमेंट बन के आता है। यहाँ पर इसके साथ में अल्बुकर्क भी आता है। अच्छा, Vasco da Gama total India में तीन बार आया था, एक बार 1498 में, सेकंड बार 1502 में और लास्ट बार एक और आएगा 1524 में, और फिर इस तरीके से अल्टीमेटली यहीं पर इसकी डेथ हो जाती है। अल्बुकर्क जब आता है बेसिकली इंडिया में वास्को डी गामा के साथ में 1502 में, तो 1503 में इसने कोचिंग में और 1505 में कन्नूर में इसने क्या है कि एक फैक्ट्री स्टैब्लिश कर ली थी। फैक्ट्री का मतलब ये है कि व्यापार करने के लिए, ट्रेड करने के लिए एक एरिया इसने बना लिया था, एक हेडक्वार्टर, एक ऑफिस बना लिया था, ऐसा आप समझ सकते हैं। और इस तरीके से अब यहाँ पर वायसरायशिप स्टार्ट हो गई। अब देखिए वायसरायशिप में क्या है कि कुछ वायसराय हैं जो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे फर्स्ट वायसराय के बारे में अगर बात करें जिसका नाम है Francisco de Almeida. Francisco de Almeida जो है 1505 से 1509 तक यहाँ का वायसराय था। इसने क्या है कि एक ब्लू वाटर पॉलिसी बना ली थी। Blue water policy in fact ये होता क्या है पहले ये समझ लेते हैं।
ब्लू वाटर पॉलिसी का मतलब यह है कि जो इंडियन ओशियन है, उस इंडियन ओशियन में Portuguese ने अपना अच्छा खासा डोमिनेशन इस्टेब्लिश कर लिया था। इस डोमिनेशन का मतलब ये था कि अगर किसी को भी, किसी का मतलब कि किसी को भी, दैट इज़ अगर मुग़ल एम्पायर है, अकबर है, कोई भी है, किसी को भी अगर इंडियन ओशियन से होकर के जाना है तो उन्हें एक परमिट लेना पड़ता था। ये परमिट बेसिकली एक तरीके से कह लीजिए कि सिक्योरिटी चार्ज या फिर कह लीजिए कि अमाउंट था जो Portuguese लेते थे to save the passenger from the threat. अब वो थ्रेट हो सकती है अरब पावर की, सोमालियाज के डाकुओं की, या किसी भी तरीके से अगर कोई भी इशू क्रिएट होता है तो फिर इसके रिस्पॉन्सिबल Portuguese फोर्स होगी। तो Portuguese force basically blue water policy as a tax कह सकते हैं लेते थे। अब होता क्या था कि अगर मान लेते हैं कि अकबर के ही, अकबर को ही कहीं जाना है तो अकबर क्या करेगा, अपनी शिप को लेकर के आएगा और अल्टीमेटली फिर जो Portuguese होंगे उनको पे करेगा, और पे करने के बाद में Portuguese की जो शिप है वो अकबर के शिप के साथ में ही जाएंगी। तो जितने भी लोग कैरेबियंस, मतलब कि जो पायरेट्स ऑफ कैरेबियंस वगैरह देखे होंगे मूवी, उनको समझ में आ रहा होगा किस तरीके के पायरेट्स कहाँ पर पाए जाते हैं और पायरेट से रक्षा करने के लिए किस तरीके से फोर्सेस वगैरह जाया करती थी। तो ब्लू वाटर पॉलिसी बेसिकली यही थी और इसको बोला था कार्ड्स डे अर्मीडा, ठीक है, कार्ड्स बोला था, कार्ड्स इज बेसिकली टैक्स, ठीक है। अब यहाँ पर इन्होंने क्या है, कुछ फोर्ट वगैरह भी बना लिए थे, जैसे अंजडीवा में, कन्नूर में और किलवा में। इंपॉर्टेंट है सच नहीं है, लेकिन अगर इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो आप याद कर सकते हैं। इसके अलावा वॉर तो होनी ही थी। अब वॉर में क्या हुआ कि जो अरब पावर थी उसने अपने आप को अलायंस में बना लिया था, क्योंकि देखिए एक बार वो हार चुके हैं, तो कैब्रल के साथ में जब हार गए थे तो अब ये क्या है, ऑर्गेनाइज अपने आप को कर रहे थे। ऑर्गेनाइज करने में बेसिकली तीन जगहों की फोर्सेज आई, एक आई गुजरात की, दूसरी टर्की की और तीसरी आई इजिप्ट की। इन तीनों की फोर्सेज बेसिकली मिलकर के Portuguese के साथ में वॉर हुआ और अगेन Portuguese जीत गए। नेक्स्ट जो वायसराय आते हैं जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और वो है अल्बुकर्क। अल्बुकर्क देखिए इंडिया में दो बार आया, पहली बार एज अ नॉर्मल पर्सन बन के आया था और दूसरी बार ये वायसराय बन के आया था। वायसराय बन के जब आया है तो 1505 से 1515 के बीच में है। अब यहाँ पर ये इसे बोला जाता है real founder of Portuguese in India. क्यों बोला जाता है? क्योंकि इसने क्या है कि इंडिया में एक्सपेंशन भी किया था और अपनी फैक्ट्रीज वगैरह भी लगाई थी। एक्सपेंशन करने के लिए इन्होंने जो टेक्निक अपनाई थी वो थी रिलीजियस टेक्निक, यानी कि क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट कर दो, अपने धर्म में परिवर्तित कर लो। और इसके लिए उन्होंने कहा कि जो भी इंडियन वुमेन्स है उनके साथ में शादी कर लो, इससे क्या होगा, क्रिश्चियनिटी का प्रमोशन हो जाएगा। अब चूंकि महिलाएं जो होती हैं बचपन, यहाँ पर क्या होता है इंडिया में कि बचपन में ही शादी करा दी जाती थी। अब शादी करा देंगे बचपन में तो कौन बचा शादी करने के लिए?
इस कारण से Portuguese ने कहा कि ऐसा है, जितने भी विडोज हो गई हैं उन सबका रीमैरिज करवाना चाहिए। तो बेसिकली जो अल्बुकर्क है वो तो अपने फ़ायदे के लिए रीमैरिज करवा रहा है, सती सिस्टम पर बैन लगवा रहा है, लेकिन एक्चुअल में चलिए जो भी कर रहा है, लेकिन एटलीस्ट एक जो आ, कह लीजिए कि रॉन्ग डूइंग्स थी अगेंस्ट द वुमेन, वो किसी तरीके से कम हो रही थी, चाहे इसमें अल्बुकर्क का अपना पर्सनल इंटरेस्ट ही क्यों नहीं था। लेकिन खैर ये भी जो अल्बुकर्क है वो भी एथिकली करेक्ट नहीं था, क्योंकि उसके भी मैल इंटेंशंस थे, और उसके मैल इंटेंशंस थे कि अगर ये शादी नहीं करेगी या अगर ये जीवित रहेगी तो इसका शादी दूसरे से करवा दिया जाएगा और क्रिश्चियनिटी का स्प्रेड हो जाएगा। तो बेसिकली इसी वजह से इन्होंने क्या अबॉलिशन ऑफ सती सिस्टम वगैरह पर भी अपना जोर दिया। 1510 में यानी 1510 ईस्वी में बेसिकली इन्होंने क्या है कि गोवा पर कंट्रोल कर लिया। गोवा उस समय एक्चुअली बहमनी डायनेस्टी या फिर कह लीजिए बहमनी तो बाद में पांच पार्ट में टूट गई थी, और उसमें से एक था बीजापुर, और बीजापुर जो था वो बेसिकली आदिल शाही डायनेस्टी के अंडर में था। तो बीजापुर या फिर जो आदिल शाही डायनेस्टी है उससे गोवा को छीन लिया गया था Portuguese के द्वारा। जो बीजापुर या बहमनी डायनेस्टी आप लोग मेडिवल हिस्ट्री में पढ़ेंगे, प्लेलिस्ट में मोस्ट प्रोबेबली इंटीग्रेट कर दी गई या नहीं की गई होगी तो कर दी जाएगी, सो डोंट वरी। 1511 में इन्होंने क्या है कि मलक्का पर कंट्रोल कर लिया। 1515 में फिर हॉर्मज और पर्शियन गल्फ पे कंट्रोल कर लिया। अब देखिए हॉर्मज आप लोगों को पता होगा ईरान के पास में है, ईरान के पास में इनफैक्ट जो चाबहार बनाई जा रही है वो भी हॉर्मज वहीं पर है। और दूसरा आपका पर्शियन गल्फ, पर्शियन गल्फ तो आप लोग देख ही रहे होंगे कहाँ पर है। और जो आपका मलक्का है बेसिकली ये मलेशिया के इलाके में। तो अगर आप देखेंगे तो ये Portuguese कर क्या रहे हैं, Portuguese बेसिकली अरेबियन पावर को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, जो इंडियन ओशियन है उस पर सुप्रीमेसी कायम कर रहे हैं, और ईस्ट साइड में अब ये आउटसाइड इंडिया जाना शुरू कर दिए हैं। इनफैक्ट इन्होंने क्या है कि जापान के साथ में ट्रेड भी स्टार्ट किया था, and this was the first time that India has traded with the Japan. तो जापान के साथ में इन्होंने ट्रेड भी स्टार्ट कराया था, ये भी एक तरीके से Portuguese की अचीवमेंट ही है। आगे अगर बात किया जाए तो नेक्स्ट हमारे जो वायसराय आते हैं उनका नाम है, क्या नाम है उनका, नीनो दी कुन्हा। ये जो नीनो दी कुन्हा है बेसिकली वो 1529 से 38 के बीच में थे। अब अगर आप देखेंगे तो दोनों के बीच में एक गैप है, 15015, यहाँ पर देखिए 1515 से लेकर के फिर अल्टीमेटली 1529, 15 साल का लगभग लगभग गैप है। एक्चुअली हुआ क्या था कि जो Portuguese पावर थी ये अपनी फैक्ट्री बना करके एक एरिया को रूल करने लगी थी, जिसके कारण ये जो लोकल रूलर थे उन्होंने क्या है कि इसके अगेंस्ट में हो गया और उन्होंने कहा कि Portuguese पावर तुम निकल लो यहाँ से। तो निकल लो वाले के केस के कारण से 15 साल Portuguese पावर इंडिया में बहुत ही वीक पोजीशन में थी, रिलेशन बहुत ख़राब हो गए थे। लेकिन फिर अल्टीमेटली किसी तरीके से इन दोनों के बीच में सुलहनामा हुआ, दोनों आपस में कॉम्प्रोमाइज़ किए, ठीक ठाक हुआ और फिर से Portuguese पावर स्ट्रांग हो गई। लेकिन ब्लू वाटर पॉलिसी तब भी चल रही थी अब और उस समय भी चल रही थी, दोनों ही ब्लू वाटर पॉलिसी तो कंटिन्यूड पॉलिसी थी, इसमें कोई भी इफ एंड बट नहीं किया गया था।
आगे अगर बात किया जाए तो हमारे नेक्स्ट जो वायसराय आते हैं that is Nino दी कुन्हा। इन्होंने क्या है कि अगर देखेंगे आप तो हुमायूं और बहादुर शाह के जो फाइट हुई थी गुजरात और मुगल पावर, इन दोनों की जो फाइट हुई थी उसको भी इन्होंने देखा हुआ था। इसके अलावा 1530 में इन्होंने क्या है गोवा को तो कैप्चर कर ही लिया गया था। देखिए यहाँ पर जो है गोवा को कैप्चर किया जा चुका है 1510 में। अब इन्होंने क्या किया था, 1530 में गोवा को अपनी राजधानी बना ली, कैपिटल बना लिया। 1534 में इन्होंने क्या किया, अपने एरिया को थोड़ा एक्सपेंड किया और 1534 में बसीन पर कंट्रोल कर लिया। बसीन बेसिकली ये समझ लीजिए कि एक तरीके से जो मुंबई है उसी के बगल में एक आइलैंड था। तो यहाँ पर क्या है, सालसेट आइलैंड जिस पर मुंबई है और दूसरा उसी के बगल में बसीन आइलैंड है। ये दोनों आइलैंड के बारे में जानिएगा क्योंकि इसी पर पूरी पॉलिटिक्स होएगी। बसीन को इन्होंने कंट्रोल कर लिया। इसके बाद से 1535 इन्होंने दीव पर भी कंट्रोल कर लिया। आगे अगर बात किया जाए तो नेक्स्ट जो हमारे इंपॉर्टेंट वायसराय हैं उनका नाम है गार्सिया दे नरोन्हा और ये बनाए गए थे 1538 में। अब जो बचा हुआ एरिया है जरा ध्यान से देखिएगा यहाँ पर क्या हुआ है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो दिस इज बेसिकली हमारा गुजरात का एरिया, ठीक है। तो ये आपका है यहाँ पर सालसेट, अगर मान लेते हैं दिस इज सालसेट, तो यहीं पर जो होता है बसीन है, दिस इज बसीन। अब यहाँ पर क्या है आपका दमन दीव है, दिस इज दमन, और दीव जो होता है अगेन गुजरात के पास में है, तो दिस इज दीव, ठीक है, दिस इज दीव। और यहीं पर आपका गोवा भी है। तो अगर आप देखेंगे तो बेसिकली इन्होंने क्या किया है, गोवा को कैप्चर किया है, अपनी राजधानी बनाई है और फिर एक्सपेंशन करने में लग गए हैं। तो इस सारा का सारा अल्टीमेटली इन्होंने क्या किया, एक्सपेंशन किया है, ये सारा एक्सपेंशन एरिया है। तो अब क्या है, दीव पे कंट्रोल हो गया तो दमन पे भी कंट्रोल कर लिया जाएगा, सालसेट पे भी कंट्रोल कर लिया जाएगा, सेंट थॉमस पर भी कंट्रोल कर लिया जाएगा और छोटी छोटी फैक्ट्री बना ली गई थी बाकी जगहों पर, जैसे कि आपका मद्रास हो गया, हुगली हो गया, यहाँ पर इन्होंने छोटी छोटी फैक्ट्रीज बना ली। इसके अलावा इन्होंने क्या किया कि श्रीलंका में भी, और श्रीलंका उस समय सीलोन के नाम से जाना जाता था, इसके साथ भी इन्होंने ट्रेड पर अपनी मोनोपोली कर ली, कंट्रोल कर लिया पूरी तरीके से। ट्रेड अब केवल और केवल Portuguese ही कर सकते थे। 1559 में उन्होंने क्या है, दमन पे पूरा कंट्रोल कर लिया। लेकिन अब देखिए ये कंट्रोल पूरी बहुत ज़्यादा दिन तक नहीं चलना था। धीरे धीरे क्या है कि जो फ्रेंच दिस, uh, Portuguese पावर है ये भी वीक पड़ी। वीक पड़ने के पीछे सिंपल कारण था कि इन्होंने क्या है कि फिर बाद में अपने आप को बहुत लेथार्जिक हो गए थे और एक तरीके से नए अपॉर्चुनिटीज़ ओपन नहीं कर रहे थे। और बाकी यूरोप में क्या है कि बाकी सारी कंट्रीज़ भी काफ़ी राइज कर गई थी, जैसे डच राइज कर गई थी, इंग्लैंड ब्रिटिश राइज कर गए थे, फ्रेंच राइज कर गए थे। तो क्या है कि बाकी लोग राइज कर रहे थे और इस राइज करने के कारण ये आपस में कंपटीशन भी बढ़ ही जाएगा। तो राइज के करने के कारण अल्टीमेटली 1580 के दौरान में जो Portuguese पावर है वो बहुत ही कमज़ोर पड़ गई और इस कमज़ोर करने के कारण में स्पेन जो होता है वो अब साथ में हो गया था। हालांकि स्पेन की पोजीशन भी अमेरिका में कमज़ोर हो गई थी क्योंकि ब्रिटिश ने वहाँ पर अटैक कर दिया था। वर्ल्ड हिस्ट्री में आप लोग पढ़ेंगे, सो डोंट वरी।
तो जो पोजीशन बेसिकली पहले बहुत स्ट्रॉन्ग चल रही थी, एक ज़माने में जब Portuguese पूरा अपना कंट्रोल कर लिया था, मोनोपोली स्थापित कर लिया था और इनफैक्ट मैनुअल वन जैसे लोग इंडिया के साथ में ट्रेड करेंगे और फ्रेंच दिस Portuguese की इसमें मोनोपोली है, ऐसा लोग कहते थे डंके की चोट पे। लेकिन फिर क्या हुआ, वक्त बदल गए, जज्बात बदल गए और अल्टीमेटली क्या हुआ, Portuguese पावर का डिक्लाइन हो गया। अब Portuguese पावर का इतना ज़्यादा डिक्लाइन हुआ कि 1596 में जब डच की एंट्री होती है तो Portuguese की पावर को और गिरा देती है और साउथ ईस्ट एशिया का जो भी कंट्रोल था वो सारा का सारा अपने हाथ में ले लेती है। अब 1641 में इन्होंने क्या है, मलक्का पर अपना अधिकार कर लिया, 1658 में सीलोन पर, 1663 में मालाबार पर कंट्रोल कर लिया था। जो बचा कुचा था वो ब्रिटिश ने ले लिया। 1612 में सूरत में, 1622 में हॉर्मस में इन्होंने अपना कंट्रोल कर लिया। जो ब्लू वाटर पॉलिसी वगैरह थी वो सबके सब खत्म हो गई थी, धाराशाही हो चुकी थी। बचा हुआ जो एरिया था वो मुगल ने ले लिया, जैसे कि 1632 में कासिम बाजार शाहजहां के टाइम पर हुगली का एरिया ले लिया गया। 1639 में सालसेट और बॉम्बे भी ले लिया गया था मुगल पावर के साथ में, और इस तरीके से पूरा जो Portuguese पावर है वो डिक्लाइन पे आ गया था। कुछ हद तक इन लोगों ने अपने आप को बचाने के लिए अब एक स्ट्रांग फोर्स के साथ लगना शुरू कर दिए और इस स्ट्रांग फोर्स का नाम था ब्रिटेन। 1661 में इन्होंने क्या है, अपना एक नया कार्ड खेला और उस कार्ड का नाम था मैरिज। इन्होंने क्या किया, जो चार्ल्स टू है बेसिकली ब्रिटिश के जो प्रिंस थे उसे अपनी रानी कैथरीन के साथ में शादी करा दी गई थी और साथ ही साथ एक गिफ्ट में बॉम्बे दे दिया गया था। लेकिन हुआ क्या, ब्रिटिश तो ब्रिटिश, वो किसी और की सुनते ही नहीं थे, तो उन्होंने क्या किया था, ये सारा कुछ कर तो लिया और अल्टीमेटली फिर क्या है, फिर भी Portuguese को कुछ खास सहायता नहीं दी, हेल्प नहीं की और अल्टीमेटली Portuguese पावर पूरी तरीके से डिक्लाइन हो गई। और एक समय ऐसा आया कि Portuguese पावर केवल और केवल गोवा तक ही सिमट करके रह गई थी, जो कि 1961 में जा करके ख़त्म हुई थी। तो अगर क्वेश्चन आता है कि कौन सबसे पहले इंडिया में आया था, तो आप बताएंगे Portuguese आए थे। कौन सबसे लास्ट में इंडिया छोड़ के गया, तो भी Portuguese ही छोड़ के गए थे। गोवा में अगर आप देखेंगे तो कल्चर हमें सिर्फ और सिर्फ Portuguese देखने को मिलता है। क्यों? क्योंकि गोवा को सिर्फ और सिर्फ Portuguese ने ही रूल किया है। सो इस वजह से क्या है, यहाँ पर हमें इस तरीके की चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। लास्ट में आपको देखने को मिलेगा कार्ड्स, आर्मेडा काफिला, ये वही चीज़ है जो हमें टैक्स देना होता था। ब्लू वाटर पॉलिसी वाला जो टैक्स था वही वाला ये टैक्स है। समझ में आ गया क्या चीज़ है। So this is all about our Portuguese power. इसमें कुछ इंपॉर्टेंट नोट पॉइंट भी हैं, उनको भी फटाफट हम लोग देख लेते हैं क्या नोट पॉइंट्स हैं। तो हालांकि ये हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। तो इंडिया और जापान के बीच में जो ट्रेड स्टार्ट किया गया था वो Portuguese पावर ने ही स्टार्ट किया था। इसके अलावा 1540 में इन्होंने क्या किया, एक हाई वेव ऑफ क्रिश्चियनिटी इन्होंने स्टार्ट की थी और रिफॉर्मिस्ट और ज्यूसिस्ट के कारण से उन्होंने ये स्टार्ट किया था। 1560 में इन्होंने क्या है, एक क्रिश्चियनिटी रिलीजियस कोर्ट भी बना लिया गया था, कहाँ पर, गोवा में।
इसके अलावा Portuguese ने बहुत सारी चीज़ें इंडिया भी लेकर के आए थे। सेंट्रल अमेरिका की जो क्रॉप थी उसको लेकर के इंडिया आए थे, जैसे टोबैको, पीनट, गुआवा, पोटैटो, आलू, लीची, मेज़, कैश्यू और तमाम चीज़ें इंडिया लेकर के आए थे। तो जितना भी समोसा खाने वाले लोग हैं वो इंडियन नहीं है, ये याद रखिएगा। दुनिया याद रखेगी कि आप समोसा भारतीय नहीं बनाए थे, भारतीय नहीं, नहीं बनाया, समोसा मत खाइएगा। चलिए खैर, इसके अलावा शिप बिल्डिंग का काम और प्रिंटिंग प्रेस, इन दोनों का काम भी Portuguese ने ही स्टार्ट किया था। 1556 में यहाँ पर प्रिंटिंग प्रेस स्टैब्लिश कर दी गई थी और इसका रीज़न था, मतलब इसको करना क्या था, इन्होंने क्या रिलीजियस टेक्स्ट प्रिंट करने के लिए इसे मंगवाया था। पहली बुक कौन सी प्रिंट की गई थी, एक बोटेनिकल कह लीजिए प्लांट की एक बुक थी और उसको इन लोगों ने प्रिंट किया था। लेकिन बाद में इसको शट डाउन कर दिया गया था क्योंकि इसकी जो कॉस्ट आ रही थी बहुत ही ज़्यादा आ रही थी। तो हम लोग इसके बारे में जो भी प्रिंटिंग प्रेस है उसको हम लोग बात करेंगे जब प्रेस के बारे में बात करेंगे अपने इंडियन स्ट्रगल दौरान में, तभी हम लोग लेकर के आएंगे किस तरीके से प्रिंटिंग प्रेस आई, किस तरीके से इंडियंस ने यूज़ किया, किस तरीके से बाकी यूरोपियन पावर ने यूज़ किया है। इसके अलावा जो हमारे Portuguese हैं, इन लोगों ने गॉथिक कल्चर भी लेकर के आए हैं, गॉथिक ट्रेडिशन, गॉथिक स्कल्पचर ये भी लेकर के आए हैं। और इस तरीके से इंडिया में एक नई तरीके की डाइवर्सिटी इंडिया में आई थी। Clear? So this is all about our Portuguese power. फिलहाल हम लोग इस सेशन को यहीं पर स्टॉप कर रहे हैं। कोई डाउट होगा तो आप बिल्कुल अपने डाउट को पूछ सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक भी मिल गई होगी, उसको ज्वाइन करके आप अपने डाउट को वहाँ पर पूछ भी सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको मटेरियल या फिर पीडीएफ जो हम लोग यूज़ कर रहे हैं ये चाहिए, then you have to take the membership. YouTube पर ज्वाइन बटन पर क्लिक करके आप मेंबरशिप ले सकते हैं। बाकी जैसे ही ज्वाइन बटन पर क्लिक करेंगे आपको सारी इन्फॉर्मेशन वीडियो के फॉर्मेट में वहाँ पर मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thank you so much.